गुरुजी मेरा एक परिशन है, हाला कि मैंने बहुत दो तीन विद्वानों से भी किया था, उन्होंने अपने अपने तरक इस पे दिये हैं, बस आपके स्रीमुक से मैं सुनना चाता हूँ कहते हैं कि हम सब एक भगवान की कटपुतली हैं, जैसे वो नचाते हैं हम नास्ते चले जाते हैं तो जो हम करम करते हैं, चाए वो अच्छे करम कर रहे हैं या बुरे करम करते हैं, उसमें भी भगवान की इच्छा होगी, जिससे हम वो करम कर रहे हैं तो जब कोई का भुरा करम करते हैं तो उसका दंड हामे क्यों मिलता है मेरा ये प्रशन है बहुत सुंदर प्रशन है निका बड़ा गहरा है बड़ा अच्छा सवाल है कम लोग प्रशन करते हैं ऐसा आपने प्रशन किया है उत्तर दे रहे हैं सारी काम भगवान करते हैं कहते हैं इश्वर की मरजी के बना पत्ता भी नहीं हिलता तो जब सब भगवान करते हैं तो फिर पापी व्यक्ति क्यों है है ना हमने चोरी की तो फिर हमने वो भी इश्वर की मरजी से की क्योंकि सब इश्वर की मरजी से हो रहा ये सवाल है आपका, अब उत्तर, उत्तर के लिए आप से ही मैं प्रश्न करूँगा, आपकी एक गाड़ी है, माना कि एक कार आपकी है और आप मालिक है, कार के मालिक, आपने एक ड्राइवर लगा रखा, आपने ड्राइवर से कहा, कि गाड़ी लेके स्टेशन चले जाओ, ग आप जो कहते हैं, आपका ड्राइवर वहीं ले जाएगा गाड़ी, गाड़ी आपकी मर्जी से चलती है, चलाता तो ड्राइवर है, पर मर्जी आपकी है, सही है, जी बिल्कुर, आपने गाड़ी एरपोर्ट के लिए रवाना की, जा बेटा, मेरे गैस्ट आ रहे हैं, आपकी मर्जी से जा रहा है, पर रास्ते में वो गाड़ी को किसी डिवाइडर से ठोक देता है, तो गाड़ी का एक्सिडेंट हो गया, गाड़ी का नुकसान हो गया, गाड़ी च्छती ग्रस्त हो गई, तो क्या ये आपकी मर्जी थी? जी नहीं, आपकी मर्जी थी कि किसकी आपकी नहीं ड्राइवर की हा या ना ड्राइवर के पास दौनों थे एकसेलेटर भी था और ब्रेक भी था क्यों नहीं हिसाब से गाड़ी चलाया क्यों डिवाइडर में ठोक दिया आपकी गाड़ी आपकी मर्जी से चलती है पर जब उसका नुकसान होता है तो वो परवाही होती है उसी प्रकार ये संसार भगवान की ओर से चल रहा है मालिक भगवान है हम लोग केवल ड्राइवर हैं हमारे पास हमारे पास इस्वर ने बिवेक दे रखा है आपको पता है कि आपको गुलाव की सईया पर तो सोना है आप कहीं गुलाव होंगे तो आप जा समझ है तो आपने अपनी समझदारी से अपने मन को रोका क्योंने गलत काम से इश्वर की मर्जी से संसार चल रहा है आप और हम सब की मर्जी में इश्वर की मर्जी है पर हम जो गलत निरणे लेते हैं उसके लिए इश्वर ने हमें स्वतंत्र गाड़ी आपकी है मालिक आप ह भाई जहां जरूरत पड़े दवाती रहना उसी प्रकार ईश्वर ने भी हमें बुद्धी देखे स्वतंत्र कर दिया है कि जहां जरूरत पड़े वहां अपने हित में अहित में सोच लेना आपको कहा जाए कुए में गिर जाओ आप नहीं गिरेंगे आपको पता है यह गलत है तो आपको स्वयमको ईश्वर ने इतनी पावर दे रखी है मालिक तो आप हैं गाड़ी के लेकन कुछ पावर ड्राइवर के पास भी है है ना ब्रेक अक्सिलेटर उसी प्रकार संसार इश्वर का है संसार इश्वर के मरजी से चलता है पर जब आप गलत करते हैं तो वो इश्वर के मरजी नहीं होती वो आपके मन की गलती होती है आपने अपने मन को नियंतरित क्यों नहीं किया ड्राइवर ने गाड़ी को क्यों नियंतरित किया अब नुकसान हुआ है तो वो ड्राइवर को भी चोट लगेगी माले को चोट नहीं लगेगी भाई, अक्सिरेंट हुआ है तो चोट माले को घर में बैठा है माले को परमात्मा है अब तुम ही ड्राइवर हो तो तुम ही भोगो फिर तो अपने-पने की ये का दंड इश्वर की मरजी से संसार चलता है पर उन्होंने हमें सही गलत की सोच दे रखी सही गलत क्या है वो पहचान दे रखी है अब आप गलत करें तो इसमें दोसी इश्वर कैसे हो सकता है जी गुरुजी लेकिन मेरा एक थोड़ा सा डाउट है गुरुजी हमने रामाइन सीरियल देखा है टिवी में उसमें ये दिखाया गया था कि जब राम जी लंका को जीत लेते हैं और माता सीचा जी जब अगनी प्रिक्षा देती हैं उसके बाद में राजा दसरज जी आशमान में प्रकट होते हैं और वो राम जी को बोल दिया कि मुझे तुम पर बहुत गर्व है रहा है मैं तुमसे बहुत खुश हूँ तो भगवान राम वहाँ पर उनसे एक चीज मांगते हैं कि आप मुझे एक वचन दे दो कि आप जो है माता के कई को शमा कर दो उनकी इसमें कोई गलती नहीं लेकिन वो जो आप बताने कि एक विवेक और जो भुद्धी जो दे रखी है वो भगवान ने सभी को दे रखी है वो माता के कई को भी दे रखी थी लेकिन उन्होंने गलत निरने लिया लेकिन भगवान ने उनको शमा कर दिया तो मैं एक क्याना चाहना हु कि जब भगवान उनको शमा कर सकते हैं तो हम लोगों को क्यों नहीं करते हैं करते हैं इधि थू बेटा प्राध हो गया राम यदि तुमने मुझे माप कर दिया तो वचन दो के अगली बार तुम मेरे पुत्र बनके आओगे वही कहके माता देवकी बनी और फिर उनके गर्व से स्रीकृष्ण प्रगठ हुए तो भगवान कहते हैं तुम कितने भी वड़े पापी हो यदि म होई मतलब जब मेरे सनमुखा जाएगा समर्पन कर देगा तो जन्म कोटी करोणों जन्मों के पाप मैं भूल जाओंगा ये लिखा है एक चोड़ा सा क्वशन कोशन है अपने सुनाय कि धरम बहन होती है लोगों से कहते सुनाय कि ये हमारी धरम बहन है ठीक है ये भी सुना पतनी भी एक ही होती है अब दूसरी पडूसन को तो आप कह नहीं सकते कि मेरी धरम पतनी है अपनी कोई नहीं आप पतनी कह सकती है मेरा पती है परमेश्वर है वहाँ धरम तो लगई है जोड़ई है कहने की जरूरत नहीं है है ना इसलिए पतनी धरम पतनी है धरम की मा बन जाती है धरम की बहन बन जाती है जो बन जाती है वो बन जाते हैं अब सब को आप कैसे अपना बना सकते हैं बना सकते हैं पर सब को धरम पती कैसे बनेगा कोई पती बरतानारी है न एक पती के सिवा एक पुरुष के सिवा पर आए इस पुरुष पर नजर जाएगी तो समाज उसे कुलटा कहेगा चरित्रहीन कहेगा, शूप नखा गई थी तो उसकी नाक का अनभंग हो गई, केवल ये धर्म नारी का नहीं है, पुरुष का भी है नारी का धर्म है कि वो अपने पती को ही परमेश्वर माने और पुरुष का धर्म है अपनी पतनी के सिवा पराई नारी को मा बहन और बेटी की रूप में ही देखे यहाँ वहाँ देखने की जरूरत नहीं है ठीक है तन्यवाद गुरुजी, बहुत बहुत हनवाद